हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम android फ़ोन का DPI मैक्सिमम कितना सपोर्ट करता है, ये जो Redmi Note 10 device है मैं इसको एक्चुअली टेस्ट करने वाला हूँ, कितना मैक्सिमम DPI सपोर्ट ये करता है। और ये एक DPI hard test हम इसको कह सकते हैं। बहुत सारे DPI नंबर्स हैं जिनको मैं यहाँ पे ट्राई करने वाला हूँ। इस चीज़ को अगर आप अपने फ़ोन पर ट्राई करना चाहते हैं तो आपको अपने फ़ोन का जो डेटा बैकअप है वो कर लेना है। ये आप देख सकते हो मैंने अपने फ़ोन का जो डेटा बैकअप है वो कर लिया है। और ये चीज़ मैंने Redmi 12 पे भी ट्राई करी थी, बट वो जो डिवाइस था वो क्रैश नहीं हुआ था। ये डिवाइस क्रैश हो सकता है, मैं कोई यहाँ पे गारंटी नहीं कह सकता। तो मैंने यहाँ पे डेटा बैकअप कर लिया है और इसको जो है पीसी में या फिर एसडी कार्ड में मैं यहाँ पे बैकअप कर चुका हूँ, ठीक है। तो आपको भी अपने फ़ोन का डेटा बैकअप कर लेना है, क्योंकि होता क्या है जब डिवाइस ये क्रैश होगा उसके बाद ये जो स्क्रीन है ये ब्लैक हो जाएगा, आपको कुछ भी दिखाई नहीं देगा, तो आप अपने डेटा को बैकअप नहीं कर सकते और ना ही फ़ोन को रीसेट कर पाएंगे। तो इसको हार्ड रीसेट करना पड़ेगा बटन्स के थ्रू, ओके। तो चलिए मैं यहाँ पे सारी चीज़ें ट्राई करने वाला हूँ, एक एक करके हम DPI numbers को टेस्ट करेंगे, कितने मैक्सिमम DPI नंबर ये सपोर्ट करता है device. So developer option already मैं इनेबल कर चुका हूँ। तो यहाँ डेवलपर ऑप्शन में जाएंगे तो देखिए इसमें जो ऑप्शन है, जो स्मॉलेस्ट स्पेस वाला जो फीचर है ये रहा, ये अभी सेट है, आप देख सकते हो 421 पे ये सेलेक्टेड है, 428 करा था, 30 करा था मैंने, बट ये चेंज हो जाता है कभी-कभी। ये सभी फ़ोन्स में होता है। और अगर आपके कभी-कभी मेरे पास सवाल भी आते हैं ये नंबर चेंज हो जाता है तो क्यों हो जाता है, देखिए ये सभी फ़ोन्स में है। कंपनी जो भी रोम बनाते हैं वो सभी के लिए सेम होता है लगभग लगभग, बस फ़ोन को कौन सा रोम सपोर्ट करेगा उसके अकॉर्डिंग वो चेंज कर देते हैं, लेकिन मेन सॉफ्टवेयर में वो ज़्यादा चेंजेस नहीं करते। ये हर कंपनी के साथ होता है, लेकिन एप्पल भी ज़्यादा अपने सॉफ्टवेयर में यूआई चेंजेस नहीं करते, ठीक है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले 421 ये सेट है, मैं इसको चेंज करने वाला हूँ अभी के लिए पाँच सौ कर देता हूँ मैं इसको पहले तो। क्या ये 500 डीपी तक सपोर्ट करता है या नहीं, मुझे लगता है यहाँ तक कर जाएगा ये। तो ये आप देख सकते हो कुछ ऐसा स्क्रीन आ गया है। टेक्स्ट जो है और छोटे हो चुके हैं और ये जो यूआई है ये भी थोड़ा सा छोटा स्मॉल हो चुका है। तो मैं इसको अब चेंज करने वाला हूँ 600, ओके। 600 तक भी हमारा जो डिवाइस है ये DPI सपोर्ट कर गया है। और ये आप देख सकते हो कितने स्मॉल इसके जो आइकन्स है वो हो चुके हैं। नेक्स्ट हम इसको चेंज करते हैं दोस्तों, और ये आप देखिए एक मिनट, ये जो यूआई आप देख पा रहे हैं ये एक्चुअली टैबलेट का यूआई मुझे लग रहा है, क्योंकि ये जो कीबोर्ड है अभी अभी जस्ट एक नंबर ही ओनली शो हो रहे थे और ये जो है अदर ऑप्शन में शो होता है, ठीक है। तो मैं इसको नोटिफिकेशन को यहाँ पे ऑन करता हूँ, देखिए यहाँ से तो कुछ ऐसा यूआई है। और इसको हम होम स्क्रीन पे भी एक बार चेक कर लेते हैं कैसा यूआई हमको मिल रहा है अभी भी। क्रोम ब्राउज़र पे मैं जाता हूँ और यहाँ से मैं देखिए नया टैब ऐड कर लेता हूँ। तो जो टैब का जो यूआई है वो आप देख सकते हैं कैसा इंटरफेस आ चुका है। बिल्कुल जो टैबलेट यूआई होता है ऐसा पेज मेरे पास आया हुआ है। शायद आप देख पा रहे होंगे ये कैमरा फोकस कर पा रहा है। तो और जो थ्री डॉट है उसमें ऑप्शन कुछ ऐसे दिखाई दे रहे हैं। ठीक, यहाँ से मैं और टैब ऐड कर सकता हूँ और ये मुझे बिल्कुल टैबलेट का जो एक्सपीरियंस है वो मैं यहाँ पे कर सकता हूँ थोड़ा सा। तो यूआई चेंजेस हमने इसमें देख लिए, कुछ यूआई चेंजेस इसमें हुए हैं। गूगल फाइल्स में भी यूआई चेंजेस होते हैं। इसके बाद गूगल के कुछ और ऐप्स जैसे गूगल ड्राइव हो गया, तो इनमें भी यूआई जो है टैबलेट जैसा हो जाता है। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, देखिए सबसे पहले तो हम इस यूआई को मैं थोड़ा सा इसको फ़ोन को रोटेट करता हूँ। तो मैं इसमें कुछ ऐप्स को भी जो है ट्राई करूँगा, कौन-कौन सी ऐप्स में जो है मैक्सिमम जो है DPI है टैबलेट जैसा हो जाता है। तो मैं इसको रोटेट करता हूँ एक बार, तो ये आप देख पा रहे हैं, ये जो यूआई है मेरे पास, ये आप देख सकते हो बिल्कुल एक टैबलेट जैसा आप कह लो या फिर कंप्यूटर पीसी बोल लो, वैसा यूज़र इंटरफेस हमें मिल जाता है। ठीक, तो ऐसा कुछ यूआई हो जाता है टैबलेट के जैसा, आप ऐड में टैब ऐड कर सकते हैं। ये जो चीज़ है आप किसी भी वेब ब्राउज़र पे आपको जाएंगे तो आपको सब पे मिल जाएगा। ठीक, नेक्स्ट हम इसमें यूआई चेंज करते हैं, फिर से हम इसमें नंबर चेंज करते हैं। और ये जो 600 डीपी जो मुझे लग रहा है पीपीआई या जो भी आप बोलें, ये मुझे ठीक नंबर लग रहा है। क्यों? क्योंकि इसमें मुझे टेक्स्ट ठीक से विजुअल हो रहे हैं। आप जैसा कि देख पाएंगे आपको भी ठीक से टेक्स्ट जो है इसमें विजुअल हो रहे हैं, दिखाई दे पा रहे हैं, जो कि यूज़ करने लायक है। यहाँ पे भी सारे ऑप्शंस मुझे ठीक से दिखाई दे पा रहे हैं, यूज़ करने लायक है ये जो है डीपी नंबर है। चलिए तो मैं इसको चेंज करता हूँ और मैं इसको 700 कर देता हूँ, ओके करेंगे। और ये हमारा जो डिवाइस है ये यहाँ पे आप देख सकते हो 700 डीपी जो है स्मॉल स्पीड सेट हो चुका है और ये डिवाइस सपोर्ट कर रहा है 700 डीपी। नेक्स्ट चेंज कर देता हूँ मैं यहाँ पे फिर से, तो मैं अब इसको 1000 पे सेट कर रहा हूँ और हो सकता है ये डिवाइस अगर इस डीपी के नंबर को सपोर्ट नहीं करता है तो ये क्रैश हो सकता है। Okay so okay guys, so हमारा जो डिवाइस है वो सपोर्ट कर गया है और ये कुछ ऐसा यूआई आया है, आप देख सकते हो। क्रोम ब्राउज़र पे मैं आपको दिखाता हूँ एक बार और जो यूआई है वो कैसा हो चुका है। तो आइकन्स जो है मेरे फ़ोन में बहुत छोटे हो चुके हैं, आप देख सकते हो। ये जो टैबलेट का यूआई है, मैं इसको थोड़ा सा और टैब ऐड कर लेता हूँ इधर से। सो आप देख सकते हैं ऐसा कुछ पेज है वो आएगा। ठीक, तो ये यूआई जो है बहुत छोटा हो चुका है, टैक्स जो है बहुत ही छोटे-छोटे दिखाई दे रहे हैं। कैमरा यहाँ पे फोकस शायद नहीं कर पाए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ऐसा कुछ पेज आएगा। ठीक, यहाँ से नोटिफिकेशन पैनल आप देख सकते हो कितना जो है स्मॉल इसमें आइकन दिखाई दे रहे हैं। आइकन्स वाइकन्स कुछ ऐसे हो गए हैं। तो ये थोड़ा यूजेबल है, लेकिन थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है कुछ चीज़ों में, मुझे जहाँ तक लगता है। हालांकि अभी भी ये यूजेबल है। ओके, तो मैं इसको होम स्क्रीन पे बैक करता हूँ एक मिनट।
होम स्क्रीन के आइकन्स कुछ ऐसे हो गए हैं। तो मैं इसके अंदर जाता हूँ तो आप देख सकते हैं आइकन्स के साइज़ आप कैसा हो चुका है। देखिए, क्योंकि ये एक सुपर फोल्डर के अंदर है इसीलिए आइकन्स ऐसे शो हो रहे हैं। तो मैं इसको एडिट फोल्डर पे क्लिक करता हूँ तो आप देखिए कुछ ऐसा पेज आएगा। ठीक, तो ये इतना छोटा यूआई हो चुका है आप जैसा कि देख पा रहे हैं। इसमें अगर मैं देखिए ये होम स्क्रीन वाला पेज ऐसे पेंच करता हूँ तो ऐसे कुछ ऑप्शन आएंगे, इतना छोटा हो चुका है। ठीक, तो ये जो है डीपी इतना सपोर्ट करता है। और मैं इससे एक बार स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ क्योंकि ये जो डीपी है काफ़ी स्मॉल है और ये मुझे शायद दोबारा देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हो सकता है ये जो डिवाइस का स्क्रीन है ये क्रैश हो जाए। तो मैं एक बार इसका स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लेता हूँ। सो सेटिंग्स के जो ऑप्शन आप देख पा रहे हैं बहुत छोटे हो चुके हैं और मैं इसको सेट करता हूँ 600 पे, ओके। और हम यहाँ पे एक बार मैं बस इसका स्क्रीनशॉट कैप्चर कर लूँ। ऑलराइट, तो हमारा जो डिवाइस का स्क्रीनशॉट है वो हमने कैप्चर कर लिया है और इसको मैं एक बार सेव कर लेता हूँ। ऑलराइट गाइस, तो ये जो चीज़ है यहाँ पे मैं स्क्रीनशॉट इसका सेव कर लिया हूँ। अब मैं इसको और इंक्रीज़ करता हूँ इसी डीपी नंबर को। तो इसका जो डीपी नंबर है वो हम सेट करने वाले हैं 1500। तो क्या ये डिवाइस इतना डीपी नंबर को सपोर्ट कर पाएगा? वैसे देखिए ये यूज़लेस है, क्यों? क्योंकि इतने डीपी नंबर पे जो आइकन्स एंड फॉन्ट्स है वो बहुत स्मॉल हो जाएंगे, ठीक, जिनको मैनुअली आप कैसे भी करके इंक्रीज़ नहीं कर सकते, इवन सेटिंग से भी करेंगे तो कुछ बहुत स्मॉल ही रहेंगे। तो मैं सेट करके देखता हूँ और ये जो डिवाइस है, ओ माई गॉड, तो आप देख सकते हो ये जो डिवाइस है ये सपोर्ट कर गया है। मैक्सिमम DPI इसका 1500 है, कितना है? ओके एक मिनट। सो मैक्सिमम DPI इसका है 1452, ठीक है। तो ये 1452 ऐसे कुछ DPI number support कर गया है, यानी कि 1500 DPI support नहीं करा है ये 101%। और ये डिवाइस भी मुझे सेम लग रहा है कि ये डिवाइस जो है क्रैश नहीं हो सकता, बिकॉज़ ये उतने मैक्सिमम DPI number तक ही जाएगा जितना कि इसमें सपोर्ट करता है। तो मैं इसको फिर से इरेज करके मैं देखता हूँ। मैं अब इसमें टाइप कर रहा हूँ 5000, पहले एक मिनट, पाँच हज़ार डी पी मैं इसमें सेट करने वाला हूँ। देखिए ओके करेंगे, देख सकते हो आप नंबर 500 डीपी मैं इसमें सेट करने वाला हूँ। ओके करेंगे तो ये जो डिवाइस है इसको सेट नहीं कर रहा है। और आप देख सकते हो यहाँ पे जो यूआई है अब कैसा है, कुछ ऐसा पेज आएगा। और ये जो ऑप्शन है एक्चुअली मुझे दिखाई भी नहीं दे रहे हैं ठीक से। Smallest Width पे क्लिक करेंगे तो ये फिर से आप देख सकते हो वही नंबर है मेरे सामने, ठीक। तो ये जो डिवाइस है ये मैक्सिमम इतना DPI सपोर्ट करता है, देख सकते हैं चौदह बावन। तो ये एक नंबर है जो DPI सपोर्ट करता है। तो मैं इसको, मुझे जो रीज़नेबल लगा, मुझे वो जो ठीक ठाक लगा जो इसका डीपी नंबर वो है 800, तो वो मैं इसमें सेट कर लेता हूँ, जो कि ठीक है, यूज़ करने लायक है। और इसमें एक डेस्कटॉप वाली चीज़ आ जाती है, मतलब आप जैसे टैबलेट यूज़ करेंगे तो वो सेम यूआई आपको मिल जाएगा। तो ये कुछ ऐसे कुछ दिखाई देगा 800 वाला। तो मैक्सिमम DPI इसका हमने देख लिया है, मैक्सिमम डीपी नंबर ये सपोर्ट करता है चौदह बावन। और अगर आप इसमें 2000 भी सेट करने की कोशिश करेंगे तो भी ये जो डीपी नंबर है ये उसको एक्सेप्ट नहीं करता, यानी कि ये उसको जो है सेट नहीं करेगा, मैक्सिमम डीपी नंबर तक ये रह जाएगा, ठीक। तो ये कुछ चीज़ें इसमें हैं। सो आई होप गाइज़ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये जो टेस्ट है हार्ड DPI टेस्ट, जिसमें अपने इस डिवाइस पे सारे डीपी नंबर टेस्ट करें जो कि पॉसिबल हो सकते थे। और एक बड़ा नंबर है डीपी जो कि 1500 है। ये जो डीपी नंबर है ये आपको टैबलेट्स की स्क्रीन पे दिख जाएगा, ये उस पर सपोर्ट कर सकता है। लेकिन फ़ोन्स के लिए अगर आप थोड़े से पुराने एंड्रॉयड डिवाइस जैसे कि देखें एंड्रॉयड 9 वाले और एंड्रॉयड 9 से जो भी नीचे वाले जो डिवाइस होंगे उन पे अगर आप ये चीज़ टेस्ट करेंगे तो हो सकता है वो डिवाइस क्रैश हो जाए या स्क्रीन जो है उनका ब्लैक हो जाएगा। तो ये कुछ प्रॉब्लम हो सकती है अगर आप ऐसी चीज़ ट्राई करते हैं अपने एंड्रॉयड फ़ोन पे। अगर आपका फ़ोन एंड्रॉयड 12 नहीं है तो ये एंड्रॉयड 12 सपोर्ट करता है। जैसा कि आप देखेंगे तो ये जो यूआई है आपको दिखाई देगा, ये जो कलर्ड यूआई आपको मिल जाता है अडेप्टिव वाला, तो ये एंड्रॉयड 12 में ही आता है। और ये मुझे पता है, आप कोई भी आप सर्च करके देख सकते हैं। तो Redmi Note 12 या फिर जितने भी जो 2020 के आसपास या उसके बाद जितने फ़ोन्स आए हैं सभी में एंड्रॉयड 12 का अपडेट आ चुका है। तो हो सकता है ये एंड्रॉयड 12 में अच्छी चीज़ है कि जो मैक्सिमम डीपी सपोर्ट है वो कितना मिलता है। सो गाइज़ कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है अगर आप ये चीज़ टेस्ट करने वाले हैं, अपना डेटा बैकअप कर लीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे अपना डेटा बैकअप कर लिया था, उसके बाद ही मैंने ये चीज़ ट्राई करी। अगर ये डेटा बैकअप मैं नहीं करता तो मेरा जो डेटा है वो जा सकता था और ये जो डेटा बैकअप है, ये, ये जो डेटा है मेरा वापस भी नहीं आता। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है इस टेस्ट को, इस चीज़ को टेस्ट करने के लिए कि आपका जो फ़ोन है कितना डीपी सपोर्ट करता है या क्रैश हो सकता है। ऑलराइट गाइस, तो इसी तरह के और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल पे प्लेलिस्ट हैं, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। कोई भी सवाल है कमेंट कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.